प्रतेक मंगलवार को कलेक्टरेट में जन सुनवाई का आयोजन किया जाता है जिसके तहट आम जनता के विभिन समस्याओं को सुन कर उसका निराकरण किया जाता है वहीं समस्याओं की संख्या जादा होने के कारण अधिकारियों द्वारा सभी मामले को गंभीरता से नहीं लिया जाता इसी की चलते इन दोर में डियाईजी रुचिवर्धन मिश्य ने एक मुहीम चलाई है जिसके तहट नए वर्ष के आवसर पर डियाईजी ओफिस में जन सुनवाई का आयोजन क्या जाएगा और सभी समस्याओं पर कारवाही की जाएगी नए वर्ष में डियाईजी कारेले में जन सुनवाई की विशेश विवस्ता की गई है चुकि शिकायतों की संख्या काफी रहती है और इसको सभी को वरिष चिस्तर पर गंवीटा से सुनने की आवश्यक्ता होती है इसको देखते हुए ये विवस्ता की गई है कि इसमें सभी एडिशनल स्पी उपस्तित होंगे जन सुनवाई में उनकी टेबल्स अलग लग लगेंगी और वरिष चिस्तर पर इसको प्रत्य काविदन को पढ़ने के बाद उसमें समधित एडिशनल स्पी को मार्क करके उनसे सुनवाई कराई जाएगी ताकि प्रक्रणों का प्रस हैंड उनको आइडिया रहे और उसमें ततकाल जो भी निर्ड़ा लिये जाने हैं उसके लिए वो अपने अधीन स्थाना प्रभारियों को या राच्छ पीज को निर्देशित कर सकेंगे और अगले हफते की जनसुनवाई में विगत सप्ता की शिकायतों पर क्या करवाई हुई उसको समय समय पर रिव्यू किया जाएगा ब्यूर रिपोर्ट जे एसार टाइम्स इंदौर